Guys, thumbnail आप देखकर समझ गए होंगे इंग्लिश नहीं आती, मतलब कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप गलत तरीके से प्रैक्टिस करते आ रहे हो, क्योंकि होता क्या है, आप प्रैक्टिस भी करते हो, मेहनत भी करते हो, लेकिन रिजल्ट ये है you are unable to speak the language. तो guys, what is the reason behind that, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण क्या है और आप किस तरह से गलत प्रैक्टिस कर रहे हो। और मैं आपको ये बताऊंगा guys what is the best way to practice. So guys, video के अंत तक बने रहना और हाँ, वीडियो को फुल वॉच करना है। If you are new to our channel then subscribe our channel and like our video. So let's get started. So guys, today we are here in English speaking course. It's our 71st day. Guys, speaking practice #11। आज हम स्पीकिंग प्रैक्टिस की बात करने वाले 11वें दिन की गाइस। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि हम में से ज़्यादातर लोग गलती क्या करते हैं और वही रीज़न है कि हम इंग्लिश बोल नहीं पाते। तो guys, the biggest reason is that हम में से कई लोगों को ऐसा लगता है कि हम हिंदी में या फिर जो भी आप लैंग्वेज में हो, जिस भी लैंग्वेज में पढ़ाई करते हो, हम ऐसा सोचते हैं हिंदी में हम जितना हार्ड सेंटेंस बनाएंगे ना उतना जल्दी इंग्लिश सीखेंगे, हम जितनी हार्ड प्रैक्टिस करेंगे ना उतना जल्दी इंग्लिश सीखेंगे, हम जितने बड़े बड़े सेंटेंसेस बनाएंगे उतना जल्दी इंग्लिश सीखेंगे। गाइस, आप सब ऐसा सोचते हो, तो let me tell you it is completely wrong, क्योंकि ऐसा नहीं है। Getting my point? Actually होता क्या है, if you will not follow the simple sentence, आपको गाइस जो बेस्ट मेथड है वो क्या है, आपको जितना हो सके उतना हिंदी में ही सेंटेंस सोचना है। आपको सिंपल, आपको हिंदी में क्या करना है, पहले सिंपल सिंपल सेंटेंस सोचने हैं और छोटे छोटे सेंटेंस सोचने हैं, उसको इंग्लिश में करना है, राइट। तो this is the level first. तो गाइस, लेवल फर्स्ट में आपको क्या करना है, तो आप जब भी इंग्लिश की प्रैक्टिस करते हो आज से स्टार्ट कर देना, अगर नहीं करते हो तो, और कर रहे हो तो उसको इंप्रूव करना है। लेवल 1 में क्या करना है, आप जो हिंदी में से सेंटेंस जो छोटे सोचते हो ना, छोटे छोटे छोटे, वो गाइज आपको क्या करना है, सिंपल सोचना है और छोटे रखने हैं सेंटेंस को, छोटा सेंटेंस बात पूरी, छोटा सेंटेंस बात पूरी, बस। तो लेवल 1 में आपको जितने हो सके उतने हर रोज गाइज आपको कितना <coughs> सॉरी गाइज, ओके, हर रोज गाइज आपको कितना 10 Minutes देना है। You have to give 10 minutes to English speaking practice. Guys, अगर आप एक दिन भी 10 मिनट दोगे ना तो आपको एक महीने तक ऐसा काम करना है and it will give you the next level guys, you know result. So आपको रोज 10 मिनट प्रैक्टिस करनी है। क्या करना है प्रैक्टिस में, जहां भी बैठे हो आप, जैसे भी हो, बस अपने आप को गाइज अकेले रखना है और क्या करना है, आपको सेंटेंस सोचना स्टार्ट करना है। आपको 10 मिनट तक जितने हो सके उतने छोटे छोटे सेंटेंस सोचने हैं और वो भी सिंपल से सेंटेंस, और उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है। हर बार ऐसा नहीं करना हिंदी में सोचना इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, हिंदी में सोचना इंग्लिश में ट्रांसलेट करना, नहीं गाइस। कुछ समय के बाद क्या होगा, हम डायरेक्टली इंग्लिश में सोचने लगेंगे, डायरेक्टली इंग्लिश में बोलने लगेंगे। Understood guys? लेकिन लेवल 1 में आपको ये फॉलो करना ही होगा। तो आज के सेशन में मैं आपको कुछ प्रैक्टिस करके बता रहा हूँ, लाइव प्रैक्टिस, किस तरह से मैं छोटे छोटे सेंटेंस को ट्रांसलेट कर रहा हूँ गाइस, आपको ये देखना है और सेम चीज आपको मेरे साथ रिपीट भी करनी है। और हाँ, जब भी आप गाइस आज के बाद जब भी प्रैक्टिस करोगे तो you have to follow the same method. तो गाइस बहुत छोटे छोटे सेंटेंस, जैसे मुझे बोलना है मुझे नहीं पता, मुझे क्या बोलना है, मुझे नहीं पता। Then what I will be saying guys, then I must be saying that I don't know, I don't know, मुझे नहीं पता है, I don't know. अगर मुझे बोलना मुझे नहीं पता था, I didn't know. Did not का शॉर्ट फॉर्म क्या होता है? डिडंट। I didn't know. तो मैं यहाँ पे उसको लिख ही देता हूँ गाइस, इसका होगा I didn't know, मुझे नहीं पता था ये तुम्हारा पर्स है। I didn't know this was your purse, right. Okay, अगर मुझे बोलना मुझे पता है पॉजिटिव सेंटेंस, तो मैं क्या बोलूंगा? I know. क्या बोलूंगा? I know. जब हम किसी को कॉल करते हो पूछते हो आप कहाँ हो, तो आप क्या बोलते हो गाइस? वेयर या where are you, where are you, आप कहाँ हो। आपको बोलना है मैं आपके घर पर हूँ, आप कहाँ हो, तो आप बोलोगे I am at your home, I am at your home. मैं आपके घर पर हूँ, I am at your home. Where are you, आप कहाँ हो। आप बोलोगे मैं बाहर हूँ, तो मैं बोलूँगा I am outside, I am outside. मैं जॉब पर हूँ, I am at job. मैं क्लास पर हूँ, I am at class. मैं ऑफिस पर हूँ, I am at office, right guys. अगर मुझे बोलना है आपने होमवर्क किया, कम ऑन गाइस, आपने होमवर्क पूरा किया, तो मैं क्या बोलूँगा? Have you finish your homework, have you finish your homework, क्या आपने होमवर्क पूरा किया? तो मैं बोलूँगा have you finish your homework. आप बोलोगे यस सर मैंने होमवर्क पूरा किया है, yes I have done my homework, yes I have finished my homework, yes I have completed my homework. अगर मुझे बोलना है सर मैंने होमवर्क पूरा नहीं किया, तो मैं बोलूँगा sir sorry I could not complete my homework, क्योंकि मैं बीमार था, because I was sick, क्योंकि मैं बीमार था। इसका गाइस कैसे बनने वाला है? क्योंकि मैं बीमार था, तो मैं बोलूँगा because I was sick. मैं बिजी था इसलिए आपका कॉल रिसीव नहीं कर पाया, तो इसका इंग्लिश कैसे बनेगा? तो इसका इंग्लिश बनेगा guys, I was busy, I was busy so I couldn't reply you, I was busy so I couldn't receive your call भी बोल सकते हो, so I couldn't receive your call, या फिर आप बोल सकते हो I couldn't reply, I couldn't reply you, या sorry I was busy so I couldn't pick up your call, I could not answer you, it's completely fine. अगर मुझे बोलना है कि आपने मेरा कॉल उठाया नहीं, तो आप मुझे मैसेज तो कर सकते थे ना, तो मैं बोलूँगा you didn't receive my call, you didn't receive my call, लेकिन आप मुझे मैसेज कर सकते थे, तो मैं क्या बोलूँगा? You could text me. Simple guys, speaking में चल सकता है, you could text me. अगर इसको प्रॉपरली आप बनाना चाहोगे तो ऐसा होगा, you could have texted me, you could have texted me, और you could have sent me, और you could have messaged me, right, texted me, you could have texted me. अगर मुझे बोलना है, ध्यान से सुनना गाइस, सेंटेंस किस तरह से मैं छोटे छोटे बना रहा हूँ ताकि ज़्यादा लंबे नहीं बनाने, ज़्यादा बड़े भी नहीं बनाने, और सिंपल रखना है अपने सेंटेंस को। क्या रखना है? सिंपल रखना है। ओके, अगर मुझे बोलना है कि आपको इंग्लिश में प्रैक्टिस करनी चाहिए, तो आप क्या बोलोगे गाइस? तो आप बोलोगे you should practice, You should practice in English. आपको इंग्लिश में प्रैक्टिस करनी चाहिए, राइट। आपको ट्रैफिक रूल्स फॉलो करना चाहिए, you must follow the traffic rules. मुझे अगर बोलना है कि आपको रोज सुबह जल्दी उठना चाहिए तो मैं क्या बोलूँगा, you, okay compulsory बोल रहा हूँ, जनरली नहीं बोल रहा हूँ मैं, कंपलसरी बोल रहा हूँ, तो मैं क्या बोलूँगा, you must wake up, you must wake up early in the morning, you must wake up early in the morning. आपको रोज सुबह जल्दी उठना चाहिए। मुझे बोलना है आपको पढ़ाई में ध्यान देना चाहिए, तो मैं बोलूँगा you should focus in study, you should focus in study. मैं 2 दिन बाद आऊँगा तो मैं क्या लिखूंगा गाइस, I will come. 2 दिन बाद गाइस, तो क्या बोलने वाला हूँ मैं, I will come after 2 days, I will come after 2 days भी बोल सकता हूँ, या फिर मैं बोल सकता हूँ I will come 2 days later. तो गाइस दोनों सही है, मैं चाहे आफ्टर बोलूँ, so after और later both are the similar words. Okay, अगर मुझे बोलना है कि आप कहाँ थे, आप कहाँ थे, तो क्या बोलूँगा, where were you, where were you. मैं बोलूँगा, मुझे आंसर में बोलना है मैं एग्जाम में था, I was in exam, मैं मीटिंग में था, I was in meeting, right. मैं आपसे बाद में बात करता हूँ, तो क्या लिखूंगा, मैं आपसे बाद में बात करता हूँ, I talk to you later, I talk to you later, call you later बोलते हैं ना, I call you later, मैं आपको बाद में कॉल करता हूँ, I call you later, I talk to you later, मैं आपसे बाद में मिलता हूँ, I meet you later, right. Okay, मुझसे बात करो तो मैं क्या बोलूँगा, टॉक टू मी। मुझे अगर बोलना है मैनेजमेंट से बात करो, talk to management, talk to management. Okay, अगर मुझे बोलना है आप या सपने देखना है स्टार्ट करो, तो क्या बोलूँगा गाइस, स्टार्ट। सपने देखना है यानी क्या होता है, ड्रीम, ड्रीम में लगाओगे ING, start dreaming, right, start dreaming, सपने देखना है स्टार्ट करो। अगर मुझे बोलना है या बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करो, तो क्या बोलूँगा, do a lot of hard work, do a lot of hard work, तभी आप अपने सपने पूरे कर सकते हो। तो क्या लिखूंगा, only then you can fulfil, only then you can fulfill your dreams, only then you can fulfill your dreams. Do a lot of hard work, only then you can fulfill your dreams. Okay, अगर ध्यान से सुनना, एक और सेंटेंस है, अगर ऐसा मुझे बोलना हो, फॉर एग्जाम्पल मैं रोज लेट जाता हूँ, मैं स्कूल रोज लेट जाता हूँ, तो क्या बोलूँगा, I often go school late और I always go to school late. Okay, one more example, अगर मुझे बोलना है या आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, you should not waste lot of time, आप ज़्यादा टाइम वेस्ट मत करो, तो बोलूँगा don't waste lot of time या don't waste time. Okay, समय सर रहो। अच्छा, ये हिंदी में गाइस कई बार बोला जाता है, बॉस भी बोलता है, कई बार हमको सर भी बोलते हैं, टीचर्स भी बोलते हैं, आप समय पर आओ, तो क्या बोलते हैं, be on time, Be on time, इसको ऐसा भी बोल सकते हैं be punctual, be punctual. So be on time and be punctual are nothing but just similar words. Okay, अगर मुझे ऐसा बोलना है लाइक आप रेगुलर रहो तो मैं बोलूँगा बी रेगुलर, आप पॉजिटिव रहो, be positive, be energetic, be happy, right guys. तो गाइस मैंने आपको बहुत सारे सेंटेंस ट्रांसलेट करके बता दिए और मैं एक ही चीज़ आपको बताना चाहता था कि जब भी आप ये प्रैक्टिस करते हो ना, मेक श्योर आपका जो सेंटेंस होगा वो सिंपल होना चाहिए, क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, पहले पहाड़ इतना बहुत बड़ा सेंटेंस ढूंढ के लाते हैं हिंदी में और उसे ट्रांसलेट करने की कोशिश करते हैं। अरे भाई साहब कैसे होगा, आपने सिंपल सेंटेंस को कभी ट्रांसलेट तो किया नहीं है, तो आप बड़े सेंटेंस कैसे ट्रांसलेट कर सकते हो? 110% बड़ा सेंटेंस आपसे ट्रांसलेट हो नहीं पाएगा और होगा तो भी रॉन्ग होगा। तो गाइस उससे क्या होता है, हमको कॉन्फिडेंस नहीं आता है, हमको ऐसा लगता है कि सर मुझे इंग्लिश नहीं आता, मुझे ग्रामर नहीं आता है, लेकिन हमारी मेथड रॉन्ग है। हमको क्या फॉलो करना है, सिंपल, जितना हो सके उतना सिंपल सेंटेंस रखना है। तो स्टार्टिंग में गाइस लेवल 1 में क्या करना है, आपको सिंपल सेंटेंस सोचना है और सिंपल सेंटेंस की ही प्रैक्टिस करनी है। So after watching this video you have to start doing practice. And one more thing, this is your level 1। Level 2 में आप क्या करोगे, तो लेवल 2 में आपको 2-3 सेंटेंस एक साथ मिक्स करके बनाना है, that's it, right. अगर आप बोलोगे कि सर हमें उसके ऊपर भी एक वीडियो बना के दो, तो गाइस कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके जाना, मैं लेवल 2 पे भी बहुत अच्छा सा वीडियो और डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि आपको सेंटेंस को जोड़ना कैसे है, किस तरह से पैराग्राफ में सेंटेंस को बोलना है। एक सेंटेंस बोलने के बाद अगर आप चुप हो जाते हो, दूसरा निकलता नहीं है मुंह से, तो मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। Okay guys, so till then keep learning and keep sharing. Thank you.